Micro lenses को लेकर के लोगों के दिमाग में अक्सर ये कन्फ्यूजन रहता है कि Microlens को सिर्फ और सिर्फ macro photography के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि आप Microlens से सिर्फ इंसेक्ट शूट कर सकते हैं, आप ज्वेलरी शूट कर सकते हैं या कोई भी छोटी-छोटी चीज़ों को आप शूट कर सकते हैं। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरे हिसाब से जो Microlens हैं वो मल्टीपर्पज़ लेंसेज हैं। आप Microlens से Portrait भी शूट कर सकते हैं, आप Fashion भी शूट कर सकते हैं, आप लैंडस्केप भी शूट कर सकते हैं। जो बेसिक डिफरेंस है नॉर्मल लेंसेज में और Microlens में वो है उनका फोकसिंग डिस्टेंस। जो Microlens होते हैं वो काफ़ी क्लोज जा सकते हैं सब्जेक्ट के, वहीं जो नॉर्मल लेंसेज होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्लोज में जाकर के फोकस नहीं कर सकते। सो आप सोच के देखिए कि अगर आप Microlens से Portrait photography करें तो आपके पास एक ऑप्शन मिल जाता है कि आप अपने कैमरा के अंदर बहुत ही क्लोज डिटेल्स आईज की कैप्चर कर सकते हैं, आप लिप्स की डिटेल्स कैप्चर कर सकते हैं या मॉडल ने जो ऑर्नामेंट्स पहने हुए हैं उनको भी कैप्चर कर सकते हैं। सो, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे निकॉन के नए लेंस की, जो कि है Z mount lens M C one zero five M M F two point eight V R S lens. बहुत ही लाइट वेट लेंस है और ये मेरा फेवरेट लेंस है आजकल, क्योंकि मैं एक सिंगल लेंस से ही काफ़ी सारे तरीके के शॉट्स कैप्चर कर सकता हूँ। तो चलिए बात करते हैं one zero five M M F two point eight V R S lens के वो चार फीचर्स जो कि मेरे फेवरेट फीचर्स हैं, जिसकी वजह से मैं इस लेंस को बहुत पसंद करता हूं। Microlens के अंदर एक प्रॉब्लम होती है कि किसी भी Microlens के अंदर कलर फ्रिंजिंग, कलर ब्लीडिंग या गोस्टिंग इफेक्ट्स जो हैं वो आते हैं, जबकि निकॉन के one zero five M M इस नए लेंस के अंदर स्पेशल कोटिंग है जो कि है नैनो क्रिस्टल कोटिंग और अरीनो कोटिंग, उसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स को एलिमिनेट कर दिया गया है इस लेंस के अंदर। यानी कि जब आप इस लेंस को यूज करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी गोस्टिंग, कलर फ्रिंजिंग या कलर ब्लीडिंग या फ्लेयरिंग आपको इस लेंस के अंदर नहीं मिलेगी। सो, एक बहुत ही परफेक्ट क्रिस्टल क्लियर लेंस है ये। one zero five M M focal length एक बहुत ही परफेक्ट फोकल लेंथ है Portraits के लिए, और ऊपर से जो इसका अपर्चर है एफ टू पॉइंट एट जो कि थर्टी टू तक जाता है, बहुत अमेजिंग बुके क्रिएट करता है। वहीं जब आप इस लेंस को macro photography के अंदर यूज करते हैं, जो कि इसका मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस है ज़ीरो पॉइंट टू नाइन मीटर, वहां पर इसकी जो अपर्चर रेंज है वो फोर पॉइंट फाइव से फिफ्टी वन तक पहुंच जाती है। क्योंकि माइक्रो फोटोग्राफी के अंदर जो डेप्थ ऑफ फील्ड है वो बहुत ही ज़्यादा शैलो हो जाती है, तो वहां पे टू पॉइंट एट यूज करने की कोई सेंस नहीं बनती। तो वहां पर ये आपको फोर पॉइंट फाइव देता है, और जब आपको मैक्सिमम आपको जब डेप्थ चाहिए तो वहां पर ये आपको इक्यावन तक के अपर्चर पर लेके जा सकता है। सो एक बहुत ही परफेक्टली डिजाइन लेंस है ये, चाहे आप इसको Portrait में यूज करें बहुत इफेक्टिव है, और फिर चाहे आप इसको मैक्रो के अंदर यूज करें बहुत ही इफेक्टिव लेंस है। As it is a V R lens, इसका वी आर सिस्टम इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि जब ये in body five axis image stabilization के साथ में मिलता है सो ये आपको 4.5 स्टॉप तक का कंपनसेशन देता है, यानी कि आप 4.5 स्टॉप तक अपने शटर को नीचे लेके जा सकते हैं और हैंड हेल्ड फोटोग्राफी कर सकते हैं, विच इज़ अमेजिंग. इस लेंस का जो फोकसिंग सिस्टम है वो बहुत ही एक्यूरेट है और बहुत फास्ट है। इसके अंदर एक स्विच दिया गया है जो कि फोकस रेंज को लिमिट कर देता है। इसमें एक फुल है और उसके बाद में यहाँ पे दिया गया है 0.29 से 0.5 मीटर, यानी कि जो इसकी फोकस रेंज होगी ये इंस्टेड ऑफ के पूरा का पूरा फोकस सर्च करे, ये सिर्फ 0.29 से 0.5 मीटर के अंदर ही फोकस को सर्च करेगा, जिस वजह से इसकी फोकसिंग बहुत एक्यूरेट हो जाती है और बहुत ही फास्ट हो जाती है। तो ये थे मेरे कुछ फेवरेट फीचर्स जिसकी वजह से 105 लेंस मुझे बहुत पसंद है। अगर आपके कुछ सवाल हैं, आप मुझसे पूछना चाहते हैं, तो आप नीचे comment box में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सारे सवालों के जवाब दे सकूं।